आप सभी लोगों का आपके चैनल O2 एजुकेशनल सर्विसेज में स्वागत है आईए हम लोग लेक्चर नमबर 22 पढ़ते हैं आज लेक्चर नमबर लेक्चर नमबर 22 एटॉमिक इस्ट्रक्चर का एटॉमिक इस्ट्रक्चर का लेक्चर नमबर 22 पढ़ते हैं बच्चों ठीक है इसमें हम लोग पढ़ेंगे इनर्जी आफ इनर्जी आफ इनर्जी आफ इटॉमिक और्बिटल्स एंड एंड इनर्जी लिवल डियाग्राम इनर्जी लिवल डियाग्राम ये पढ़ेंगे आज हम लोग हमारे जो अध्यन की विशेवस्तु है वह यह रहेगा आज ठीक है अब देखिए देखिए बच्चों इसको हम दो पार्ट में डिवाइड कर सकते हैं पहला पार्ट है फार हाइड्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए इनर्जी ओफ और्बिटल कैसे निकालेंगे और फिर मल्टी इलेक्ट्रोजन एटम के लिए फार मल्टी इलेक्ट्रोजन एंड हाइड्रोजन लाइक एटम में जैसा कि हम लोग पढ़े हैं बहुर्स मॉडल भी सिर्फ और सिर्फ हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए ही वैलिट था और वहाँ से हमने फार्मूला एक निकाला था एनर्जी आफ एनेथ और्बिट देट इस उकल तो माइनस 13.6 जेड स्क्वाइर अपॉन एन स्क्वाइर इलेक्ट्रान वोल्ट ये फार्मूला बच्चों हमने आपको दिया था यहाँ पर देखे एनर्जी आफ एनेथ और्बिट जो है सिर्फ और सिर्फ किस के उपर डिपेंड कर रहा एन के उपर एनर्जी आफ एनेथ और्बिट सिर्फ और सिर्फ n के उपर depend कर रहा और atomic number के उपर depend कर रहा ठीक है तो यहाँ पर अगर hydrogen की बात कर रहे हैं हम तो hydrogen के लिए यानि energy of nth orbit is directly proportional to n यहाँ minus है देखें यहाँ minus है इसलिए universally नहीं होगा अगर यह plus होता तो end universally proportional to n square हो जाता लेकिन यहाँ minus है तो इसलिए end is directly proportional to n यानि principal content number के directly proportion होता है जैसे जैसे principal content number बढ़ता जाएगा वैसे वैसे energy आफ हेने थोर्बिट क्या होगी बढ़ती जाएगे है ना तो hydrogen और hydrogen like atom की energy आप इस तरीके से निकालेंगे बच्छों ठीक है और multi electron atom के लिए जो energy निकालेंगे आप वो होगा बोहर बरी rule बोहर बरी rule देखिए बोहर बरी rule से जो है आप multi electron atom के orbitals की energy निकालेंगे है ना बोहर बरी rule या n plus l rule भी कहते हैं इसको n plus l rule ठीक है यह कहते हैं आई बासोज में तो energy of nth orbit का formula यह है इससे आप निकालेंगे सिर्फ n के उपर depend करता है और multi electron atom रहेगा तो आप जो है n plus l rule लगा के निकालेंगे ठीक है बच्छों आईए देखिए ऐसा क्यूं होता है क्यूं सिर्फ और सिर्फ यह principal quantum number के उपर depend करता है अगर हम इसका हम जानते हाइड्रोजन या hydrogen like atom में सिर्फ एक ही electron होगा बच्छों तो जब एक ही electron होगा तो nucleus जो होता है वो proton का घर होता है nucleus किसका घर होता है? proton का घर होता है और जब एक ही electron होगा चाहे जितने भी शेलाब बना लिजिए electron सिर्फ एक ही होगा है नगर आपने n is equal to 1 में माल लिया electron तो यह electron है और nucleus के अंदर क्या है? proton बैठा है तो nucleus के अंदर proton और यह electron इसी में क्या होगा? attraction लगेगा attraction लगेगा है नगर माल लिजे n is equal to 1 में electron है तो जब n is equal to 1 में है तो n is equal to 1 ही में रहागा यही electron कूद के माल लिजे आ गया किसमे? n is equal to 5 में देखें यही electron कूद करके कहा आ गया माल लिजे? आपने energy दिया और n is equal to 5 में आ गया फिर भी यह electron है और यह nucleus है और nucleus के अंदर क्या है proton है तो proton और electron ही सिर्फ दोनों है और ये एक दूसरे क्या करेंगे फिर से एक बार attract करेंगे अब बच्चों आप बताईए जरा इनके बीच में attraction होगा अब एक बाद बताईए जब n is equal to 1 में था तब ज़्यादा खीच रहा था कि n is equal to 5 में था ज़्यादा खीच रहा है तो आप कहेंगे कि n is equal to 1 में है तब ज़्यादा खीच रहा है सही बात आप कह रहे है अगर n is equal to 1 में होगा तो ये electron जो है tightly bound होगा nucleus के साथ और n is equal to 5 में होगा तो loosely bound होगा इसके respect में है ना इसका मतलब nucleus के जितना पास होगा nucleus के जितना पास होगा उतना ही tightly bound आपका electron होगा ठीक है और हम जानते हैं कि अगर bound होगा तो stable होगा और stable होगा तो energy क्या होगी कम होगी तो जैसे जैसे n बढ़ता जाएगा वैसे वैसे energy बढ़ती जाएगी n कम होगा energy कम होते जाएगे stability बढ़ती जाएगे तो देखे wan कि अगर हम बात करें इसमें इनर्जी लेवल ड्राइग्राम की इसके केस में Energy तो होगा अब energy level डाइग्राम की बात करते हैं energy level ड्राइग्राम energy-level ड्राइग्राम की बात करनें तब multi-electronics सिस्टम की बात करेंगे फिर अब एनर्जी लिवल डियाग्राम की बात करें देखिए 1S की जो इनर्जी होगी 1S की जो इनर्जी होगी और 2S की जो इनर्जी होगी फिर 2P की जो इनर्जी होगी है ना फिर 3S, 3P 3D की जो इनर्जी होगी 3F थो होता ही नहीं है, है ना, तो 1S, 2S, 2P, देखेगा, जब S, P, D, F पे डिपेंड नहीं करेगा, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन लाइक एटम के लिए, तो देखे, ये 1S जो है, नूकलेस के ज्यादा पास होगा, है ना, तो ये तो ये टाइटली बाउंड होगा बच्चों, ये नूकलेस के पास होगा, 1S क्या होगा, नूकलेस के बेहत करीब है, तो ये जो है, और नूकलेस के अंदर क्या प्रोटान है, तो प्रोटान जो है, इसमें जो इलेक्ट्रोन प्रजेंट होगा, उसको टाइटली बाउंड करे और जब tightly bound करेगा तो यह ज्यादा stable होगा तो energy क्या होगी कम होगी तो इसकी energy बच्चों सबसे कम हो गई अब यहां देखिए 2S और 2P 2S जो है देखिए principal quantum number तो दोनों में सेम है देखिए principal quantum number दोनों में सेम है 2 और 2 और यह शिर्फ किसके उपर depend करता है principal quantum number के उपर depend करता है है न एजी मुथल quantum number के उपर depend नहीं करता है इसका मतलब भी हुआ कि 2S और 2P की जो energy होगी और क्या होगी दोनों का principal quantum number सेम है 2 और 2 इसलिए energy भी क्या होगी सेम होगी उसके बाद देखिए 3S में देखें 3S is equal to 3P is equal to 3D इन तीनों की energy भी क्या होगी देखें 3S, 3P, 3D की energy क्या होगी बराबर होगी क्यों बराबर होगी क्योंकि इसमें जो principal quantum number है उसकी energy क्या है सेम है इसलिए तीनों की energy सेम होगी उसी तरीके से बच्चों देखिए 4S is equal to क्या हो जाएगा 4P is equal to 4D is equal to क्या हो जाएगा is equal to 4F है ना उसी तरीके से आप लिखते जाएए 5S 5S is equal to 5P is equal to 5D is equal to 5F इसी तरीके से आप लिखते जाएए है ना आई बाद समझ में तो 1S की energy जो है सबसे कम और जैसे जैसे आप बढ़ते जाएगे वैसे वैसे energy में इजाफा भी होता जाएगा आगी बाद समझ में तो energy level diagram अगर हम draw करें तो बच्चों अगर हम देखिए ये रहा energy और ये रहा orbitals, orbitals है ना तो जो 1S orbital होगा देखिए 1S, S में कितने डब्बे होते हैं एक डब्बे होते हैं तो ये होगा आपका 1S, इसकी energy क्या होगी चले मैं ऐसे है तो चले मैं इसकी energy माल लेता हूँ 1S की ठीक है 1S, उसके बाद जो है 1S की energy क्या होगी, सबसे कम होगी, उसके बाद देखिए 2S, 2P, ये है 2S और ये क्या आपका 2P, दोनों की energy क्या होगी, सेम होगी 2S और 2P के energy क्या होगी सेम होगी देखे इस axis पे उसके बाद देखे आपका क्या है 3S 3S और ये क्या होगया 3P और ये क्या होगया 3D इन टीनों के energy क्या होगी सेम होगी उसी तरीके से अगर माल लिजे मैं कहूँ 4S वही चीज इस पर plot कर दे 4S, 4P, 4D और उसके बाद क्या होजागा 4F तो ये energy क्या होगी बराबर होगी सबकी तो अगर आपने इसको energy versus different orbitals का graph ड्रॉ किया इस तरीके से अगर आपने डिपिट कर दिया तो इसे ही बोलते है energy level diagram ठीक है ना तो ये रहा बच्चों hydrogen और hydrogen like atom के लिए है ये है ना multi electron के लिए नहीं है क्योंकि hydrogen और hydrogen like atom में सिर्फ nucleus होता है और एक electron होता है बीच में कोई भी mediator नहीं है इसलिए सिर्फ और सिर्फ ये principal quantum number के उपर depend करता है यही हाल multi electron atom के लिए नहीं होगा बच्चों है ना आई बास होज में तो आप इसका screenshot ले लिजे उसके बाद हम लोग multi electrons के लिए पढ़ते हैं अ अ अ अ अ ठीक है इसके बाद multi electron atom के लिए पढ़ा जा और देखेंगे कि multi electron के लिए क्यूं multi electron के लिए क्यूं यह सिर्फ प्रिंस्पल quantum number के उपर depend नहीं कर रहा है बल्कि एजी मुथल quantum number या subsidiary quantum number या magnetic moment quantum number के उपर भे डिपेंड कर रहा है देखेंगे सबसे पहले reason क्या है इसका क्या reason है कि यह n प्लस l के उपर depend कर रहा है देखें बच्चों इनर्जी जादा होगी अगर n प्लस l जादा होगा तो reason क्या है हम जानते हैं कि यह हमारा nucleus है और nucleus ही सारे electrons को खीचने के लिए responsible है यानि अपने तरफ खीचने के लिए अपने तरफ attract करने के लिए responsible है nucleus ही सारे electrons को उसके पत पे बनाया रखता है उसके रास्ते पे उसके orbitals में बनाया रखता है ठीक है न देखें तो 2 दूसरे में कितना हो जाएगा 8 2 3 4 5 6 7 8 तीसरे में क्या हो जाएगा बच्चों तीसरे में भी 8 2 4 5 6 7 8 ठीक है उसी तरी के इस 2 8 8 18 18 हो जाएगा फिर 32 32 हो जाएगा ठीक है बच्चों तो देखेंगा मा लीजे मैं इस electron की बात करता हूं तो इस electron और इस electron में क्या होगा बताइए hydrogen में ऐसा नहीं था hydrogen में सिर्फ एक electron था और proton था यानि नूकलियस था बीच में कोई electron नहीं था लेकिन यहाँ पर माजरा अलग है यहाँ पर electron electron इसी को बच्चों बोलते हैं shell, shell repulsion क्या बोलते हैं शेल, shell repulsion तो देखें यहाँ पर क्या है, repulsion है यहाँ पर है बच्चों अच्छा इस electron में और nucleus की बीच में क्या है? attraction, है ना? इस electron और nucleus की बीच में क्या है? attraction, तो दो forces काम करती हैं इसमें attraction, तो repulsion भी है और attraction भी है तो अगर if attraction if attraction is greater than repulsion if attraction is greater than repulsion then then the orbital will be orbital will be more stable orbital ज्यादा stable होगा बच्चों है ना अगर attraction ज्यादा होगा repulsion से तो orbital ज्यादा stable होगा वैसे हर हाल में attraction ज्यादा ही होता है repulsion कभी भी dominant नहीं करता बच्चों है ना तो attraction ज्यादा होता है लेकिन यह attraction इस देखिए attraction जो है यह प्रभावित होता है affected होता है repulsion की वज़े से देखिए अगर shells ज्यादे होंगे देखिए अगर मैंने cells और बनाए तो जैसे जैसे cell बनेंगे वैसे वैसे electron electron repulsion क्या होगा बढ़ता जाएगा अब यह repulsion इसमें है अगर इसमें भी electron है तो इसमें भी repulsion होगा तो जैसे जैसे cells बढ़ते जाएंगे वैसे वैसे repulsion क्या होगा बढ़ता जाएगा और repulsion बढ़ेगा तो attraction भी उसी ratio में क्या होगा कम होता जाएगा बच्चों और जब कम होता जाएगा तो outermost electron को ये nucleus जो है खीच नहीं पाएगा ठीक है ना तो देखिए इसी को बोलते हैं z effective होता है z minus sigma और sigma होता बच्छो slater constant ये हम लोग बात करेंगे third chapter में ठीक है ना this is called slater constant ठीक है इसका मतलब ये हुगा कि जितने force से nucleus outermost electron को खीचता है उतना force इसे मिल नहीं पाता है क्योंकि बीच में धक्का मुक्की चल नहीं है बीच में लडाईयां चल नहीं है अगर ये बिलकुल nucleus इस electron को जितना force से खीच रहा है ये उतने ही force से खीच जाता इधर लेकिन ऐसा नहीं है तो इसलिए बच्चो z effective क्या होगा z minus sigma और sigma क्या बोलते है इसको slater constant ठीक है इसलिए एक टर्म बनाए गया z effective यानि आपको यानि sigma क्या बताएगा इसी sigma को बच्चो slater constant बोलते हैं या shielding effect बोलते हैं इसी को क्या बोलते हैं shielding effect इसको हम लोग बहुत detail में पढ़ेंगे अभी तो हम आपको सिर्फ बता रहे हैं कि multi electron के लिए सिर्फ principal quantum number के ऊपर energy क्योंने depend करते हैं आईए देखे सबसे पहले जो सबसे लाता बच्चो वो s है तब ही तो आप जब भरते हैं तो 1s 1 से कौन चिपका हुआ है यानि n is equal to 1 में कौन आता है 1s ही आता है देखे n is equal to देखे अगर माले जब बच्चो न की value 1 है तो l की value क्या होगी 0 n की value 1 है तो l की value क्या होगी 0 और l is equal to 0 पे क्या होता है s sub shell क्या होता है s sub shell तो n is equal to 1 में क्या होगा सिर्फ 1s ही होगा है ना 2 के लिए देखते है 2 के लिए जब आप बात करेंगे तो n is equal to 2 के लिए तो L की value क्या होगी, 0 और 1 तो L is equal to 0 पे क्या हो जाएगा L is equal to 0 पे S हो गया और L is equal to 1 पे क्या हो गया P, तो दो ही चीज़ें जो है जिन्दा होती है इसमें, N is equal to 2 पे दो चीज़ें है, देखिए कौन है, एक जो है 2S है, और दूसरा क्या है 2P है, देखिए 2S और 2P है, तो सबसे करीब कौन होता है 1S होता है तो यानि सबसे जो पहला डबबा है बच्चों, सबसे जो पहला orbital है, जो nucleus के बिलकुल पास है, है ना वो कौन सा subcell है, S subcell S subcell जो है nucleus के बहत पास है, order of distance of order of distance of various subcell various subcell from the from the nucleus from the nucleus S subcell सबसे पास है, उसके बाद देखिए सबसे पास क्या है, S उसके बाद देखिए सबसे दूर को होन है, F, फिर D, फिर उसके बाद P, उसके बाद S, distance के फार में लिखते हैं, बच्चों है ना, order of distance of various subcell from the nucleus तो सबसे ज्यादा distance किसका, F का और सबसे कम distance किसका, S का तो यह बताइए, सबसे tightly bound कौन होगा, S जो है यह क्या होगा, tightly bound होगा tightly bound from the nucleus tightly bound from the nucleus tightly bound from the nucleus, जब यह tightly bound होगा, बच्चों, S जो है tightly bound होगा, और सबसे loosely bound कौन होगा, F में जो electron होगे, वो nucleus से बहर दूर होगे, है ना, तो जो J defective होगा, यहनि जो proton का जो force होगा, वो सबसे ज़्यादा किस पर लगता है, S पर लगता है, ठीक है ना तो बच्चों, जब S पर ज़्यादा लगेगा, तो यह bound होगया, अब bound होगया मने stable होगया, यहनि इसकी energy क्या होगी, कम होगी, इसकी energy क्या होगी, कम होगी, ठीक है ना, stability क्या होगी, ज़्यादा होगी, तो अगर मैं order of energy की बात करूँ, various subcells की, order energy ज़्यादा, stability कम, उसके बाद क्या होगी, D, उसके बाद P, उसके बाद S, सबसे कम energy किसकी होगी, S की होगी, S की energy क्या होगी, सबसे कम होगी, stability सबस्यादा किसकी होगी, S की होगी बच्चों, ठीक है ना, आगे बात सोज़ में, तो आप देख रहे हैं कि जो energy है, वो F की सबसे ज़्यादा है, F की सबसे ज़्यादा है, आई वा सोज में, जैसे माल लेजे principle quantum number से ही हो जाए, जैसे माल लेजे मैं को हूँ, 4S, 4P, 4D और 4F, अगर यह hydrogen like atom के लिए होता, तो hydrogen like atom या hydrogen atom के लिए मैंने बताया, कि सिर्फ और सिर्फ principle quantum number के उपर depend करेग सिर्फ और सिर्फ, principle quantum number के उपर तो 4 यहाँ है, 4 यहाँ, 4 यहाँ, 4 यहाँ, 4 यहाँ, सबका बराबर हो जाता है, hydrogen like atom या hydrogen के लिए होता तो, लेकिन क्या other system के लिए, क्या यह बराबर है, नहीं बराबर है बच्चों, क्योंकि यहाँ पर आप देख रहे हैं, कि सबशल की energy ही अलग-अलग है, multi electron में, है न, multi electron में, subcell की energy अलग-अलग है, क्योंकि जितने force से electron, outermost electron, जितने force से nucleus, outermost electron को खीच रहा है, वह force, वह electron जो बाहर है, वह मासूस नहीं कर रहा है, बीच में धक्का मुक्की जादा हो रही है, बीच में रिपलसन हो रहा है, इसलिए, jet effective बदलेगा, तो various subcells का जो खिचाव होगा, nucleus के साथ, वह अलग-अलग होगा, इसलिए सिर्फ N पे नहीं बच्चों, S, P, D, F, यानि various subcells के उपर भी energy, multi electron system में, depend करती है, ठीक है, तो देखें, सबसे जादा energy, सबसे जादा stable कौन हो जाएगा, 4S nucleus के बेहत पास होगा, उस इसके बाद 4D होगा, और सबसे दूर कौन होगा, बच्चों, 4F होगा, है न, nucleus को सबसे, nucleus से सबसे करीब कौन होगा, 4S, और सबसे दूर कौन होगा, 4F, 4F सबसे दूर होगा, सबसे पास 4S होगा, तो सबसे जादा energy किसकी होगी, 4F की energy सबसे जादा होगी, और stability का होगी, स की वेलू क्या इसकी 4 और L की वेलू 0 तो N प्लस L कितना हो गया इसका N प्लस L हो गया 4 चलिए इसका देखे 4P का तो 4P का हो जाएगा बच्चो N की वेलू 4 और L की वेलू 1 तो N प्लस L कितना हो गया इसका 5 इसका N n plus L कितना हो जाएँगा दो हो गया तो, 4, 2, 6 और इसका कितना हो जाएगा n plus L, 7 n plus L कितना हो गया बच्चों 7 हो गया ठीक है तो आप n plus L से भी निकाल सकते हैं और ऐसे भी निकाल सकता है इस तरीके से भी तो यहाँ पर समझना जरूरी था कि कैसे हो रहा है सारी छीज तो आप n plus l से जो है सबसे जिसका n plus l सबसेज़ सबसे जदा इसके energy सबसे जदा तेखना मां लेजे बच्चों एक बाता ओर देखिए देखिए अगर मां लिजे किसी 2 के लिए इन plus l की value क्या आजा है सेम आजा है अब किसकी इनर्जी ज्यादा होगी देखिए देखिए मैं बताता हूँ जिसे मालेजे बनेस जिसे मालेजे ये और मुझे इसका पता करना है तो एन के वैलू कितनी है बच्चों 1 और एल के वैलू 0 तो एन प्लस एल कितना हो गया 1 इसके लिए एन प्लस एल कितना हो गया 2 इसके लिए एन प्लस एल कितना हो गया बच्चों 2 एक 3 इसके लिए एन प्लस एल कितना हो गया बच्चों 3 इसके लिए एन प्लस एल कितना हो ग तो देखिए, N प्लस L जिसका ज्यादा होगा, उसकी एनर्जी ज्यादा होगे, तो सबसे ज्यादा एनर्जी किसकी बच्चों, 3D की एनर्जी सबसे ज्यादा है, अब N प्लस L जिसका कम है, उसकी एनर्जी भी क्या होगी, कम होगी और इस्टिबिल्टी ज्यादा होगी, तो 2S की, उसके बाद किसकी होगी, अब यहाँ देखिए बच्चों, यहाँ देखिए, यहाँ देखिए, 2P के लिए और 3S के लिए N plus L क्या हो गया, सेम हो गया, है ना, देखिए, 2P और 3S के लिए N plus L क्या हो गया, सेम हो गया, तो जिसका N छोटा होगा, जिसका N छोटा होगा, उसकी energy क्या होगी, छोटी होगी बच्चों, है न, जिसका n छोटा, उसका energy छोटा, तो देखें, 2p पहले आएगा, उसके बाद जो है, आपका 3p आएगा, ठीक है न, ऐसारी, 3s, पहले 2p, फिर 3s, उसके बाद क्या आएगा, देखें, n प्लस l की value 4, और 4s की value भी यहां भी value, 3p के लिए n प्लस l 4 है, और 4s के लिए भी n प्लस l क्या 4 है, तो इन दोनों में सबसे पहले कौन रखा जाएगा, यानि सबसे कम energy किसी होगी, जिसकी n सबसे कम होगा, तो यहां पर 3p आजाएगा बच्चों, और उसके बाद क्या आएगा, 4s आएगा, और उसके बाद क् हम electron fill करें, तो electron सबसे पहले most stable orbital में जाएगा, तो सबसे पहले 1s में जाएगा, और सबसे last में कहा जाएगा, 3D में जाएगा, तो बच्चों यह रहा reason के साथ, कि किस तरीके से जो है, आप, अगर मैं किस तरीके से जो है, आप किसी भी orbital की energy बता सकते हैं, अगर energy level diagram की बात क केस में, तो यह रहा energy axis, और उसके बाद यह orbitals की बात करूँ, तो सबसे कम energy होगी बच्चों 1s की, उसके बाद energy होगी 2s की, उसके बाद 2p की, उसके बाद 3s की, उसके बाद 4s की, और उसके बाद किस की होगी, 3D की, तो देखें, जैसे जैसे हम उपर चलते चले जा रहे है उनर्जी हमारी क्या हुरी है? बढ़ती जारी है, बढ़ती जारी है, तो सबसे कम इनर्जी किसकी होगी? 문제 की, तो इस तरीके से अगर आपने इनर्जी डियाग्राम में इसको पिरो दिया, तेशी बोलेंगे कि इनर्जी लेबल डियाग्राम future Multi-Electrop System, तो उमीद करता हूं जिसका N प्लस L जादा होगा, उसकी एनरजी जादा होगी, जिसका N प्लस L कम होगा, उसकी एनरजी कम होगी, ठीक है? अगर सेम आजाए तो जिसका N छोटा होगा उसकी एनरजी छोटी होगी और जिसका N बड़ा होगा उसकी एनरजी बड़ी होगी आईए बच्चों एक तरीके का प्राबलम और आता है इसमें एक तरीके का प्राबलम और आता है जिसको जानना बहुत ज़रूरी है जैसे अगर same subcell की बात कर दे बच्चों, same subcell की बात कर दे, energy of same subcell, देखे, energy of same subcell, energy of same subcell in different element, in different element, यह बच्चों बहुत important है यह, है न? energy of same subsaline different element है ना देखे जैसे माल लीजे पूछ दे कि energy of 2S आप hydrogen में बताईए फिर energy of 2S ही आप किसमें बताईए लीथियम में फिर energy of 2S जो है यही बता दीजे आप sodium में और energy आप 2S ही बताईए पोटेशियम में इस तरीके का प्रावलम आ जाए तो फिर आप energy कैसे निकालते हैं देखे पहली बात कि अगर बेटा सेम सबसेल हो जैसे 2S यहाँ है 2S यहाँ है 2S यहाँ है और 2S यहाँ है देखे दो चीज है मैं सिर्फ यह नहीं कहूंगा कि सबसेल ही सेम है देखे वेन इसको सॉल करते हैं वेन principle quantum number when principle quantum number and sub-cell sub-cell are same are same for different element yeah atom different atom then then energy inversely proportional to energy inversely proportional to atomic number atomic number ठीक है जिसका atomic number ज्यादा होगा उसकी energy कम होगी और जिसका atomic number कम होगा उसकी energy ज्यादा होगी तो बताइए हए हां hydrogen है यहां lithium है यहां sodium है और यहां potassium है तो किसकी atomic number कम है तो hydrogen के कम है तो इसकी energy क्या होगी ज्यादा होगी तो जो order बनेगा बच्चों तो energy of 2S for hydrogen is greater than energy of 2S for lithium is greater than energy of 2S for sodium is greater than energy of 2S in potassium ठीक है बच्चों आखिर इसके पीछे reason क्या बच्चों क्या reason है किस तरीके से आप excellent करेंगे वैसे यह relation अगर आप याद रखेंगे कि when principal quantum number and subcellar same for different atom than energy universally proportional to atomic number इसके पीछे बच्चों reason क्या देखें अगर मैं 2S की बात करों तो देखें न्यूक्लियस में प्रोटान कितने हैं एक प्रोटान है ठीक है यहां लीथियम में कुल कितने प्रोटान है बच्चों लीथियम के तो reason की बात करें अगर हम तो देखेगा मैं फिर से इसको बता रहा हूं energy of 2S in hydrogen फिर energy of 2S for lithium energy of 2S of sodium और energy of 2S of potassium energy of 2S of potassium थोड़ा बड़ा बड़ा करके देखें ताकि समझ में अच्छा ऐसे आएगा देखें बच्चों reason की बात अगर मैं करूँ reason जो मैंने आपको order बताया भी reason क्या है इसके पीछे देखें यहां hydrogen में कितने proton है बताईए अगर मैं hydrogen का लूँ हूँ यहाँ पे तो hydrogen में कितने proton है एक proton है यही एक proton किसको को खीच रहा है 2s orbital को अपनी तरफ खीच रहा है है ना 2s सबसेल को यानि S सबसेल को अपनी तरफ खीच रहा है बच्चो देखो 2s जितने distance पे है hydrogen में उतने ही distance पे क्या lithium में भी है 2s और उतने ही distance पे क्या है sodium में है और उतने ही distance पे potassium में है 2S क्योंकि N के value 2 क्या है? सेम है और sub cell भी सेम है तो जो इसका position है वो सारे में क्या है? सेम है लेकिन यहाँ पे hydrogen में कितने proton खीच रहा है? बताए यह एक proton 2S को खीच रहा है यहाँ देखिए अगर मैं इसमें बात करूँ तो lithium में कुल कितने proton है? बच्चो तीन proton, lithium में कितने होते हैं? तीन, atomic number 3 होता है तो 3 proton होंगे यह 3 proton उतने ही distance पे situated 2S को क्या कर रहा है? खीच रहा है अब यहाँ पे बच्चो देखिए 11, sodium का atomic number कितना होता है? 11 proton, उतने ही distance पे 2S जो है, आपका जो subcell cell और subcell जो present है उसको खीच रहा है potassium के case में देखा जाए बच्चो तो potassium में जो है total 19 proton जो है क्या कर रहा है? खीच रहा है 2S को तो आप यह बताइए, 19 proton ज्यादा तीजी से खीचेगा कि 1 proton खीचेगा, तो 19 proton तीजी से 2S को खीचेगा तो सबसे ज़्यादा stable कौन होगा? 2S होगा और सबसे कम stable कौन होगा? यह hydrogen वाला होगा तो energy का order क्या हो जाएगा बच्चों? तो जिसकी stability ज़्यादा उसकी energy कम और जिसकी energy जो है, जिसकी stability कम उसकी energy ज़्यादा तो यह order बन गया बच्चों यही वज़य है कि अगर same cell हो same cell हो और same cell हो तो जो atomic number होता है उसके inversely proportional होता है क्योंकि जब same cell और sub cell होगा, तो उसकी location जो है nucleus state same होगी, तो जब atomic number ज़्यादा होगा, तो proton ज़्यादे होंगे उसमें, और वो बड़ी तेजी से खीचेगा, तो stability बढ़ जाएगी उसकी और stability बढ़ गई तो energy क्या होगी, कम होगे तो इसलिए बच्चों यह order बना एक तरीके का problem और आता है इसको कैसे tackle करते हैं, जैसे माल लेजे आ गया कि N plus L is equal to दे दिया, 5 यह 7, माल यह 7 दे दिया ठीक है, N plus L is equal to 7 दे दिया, और कहेगा कि इसके सारे possible cells बताइए कितने various possible cells और sub cells बनेंगे तो आप बच्चों L को पकड़िएगा जब भी ऐसा problem आजाए, N plus L is equal to 7 हो जाए, N plus L is equal to 5 हो जाए, है ना तो आपको various cells और sub cells कहें निकालने के लिए, तो यह काम करिएगा, देखिए, N plus L है तो L को पकड़िए, आप 0 सी स्टार्ट करिए L is equal to 0, तो क्या होता है S, देखिए, तो एक काम करिए, L is equal to 0 होगा ति यह क्या हो गया, 7 ही हो गया, है ना, तो क्या हो 7, principal count number 7, और L is equal to 0, तो क्या हो गया S, तो 7S हो गया, फिर देखिए, यहाँ पर बेटा देखो अब क्या करो, 0 से फिर 1 करो इसको, 0, 1, इसको बढ़ाते जाएए और इसको घटाते जाएगा, तो आप L को ही पकड़िएगा, L is equal to 1, तो क्या हो गया P, और कितना करों कि 6, 6, 7, तो 6P हो गया अब देखिए बच्चों, यहाँ पर L is equal to 0 1, उसके बाद क्या हो गया, 2 तो यह क्या हो गया, 5, तो कितना हो गया, 5 D, अब देखिए बच्चों यह 3 हो गया, तो यह क्या हो जगा, 4 4, 3 कितना हो गया, 7, तो यह क्या हो गया, 4 D, क्या हो गया, 4 D, नहीं, 4 F हो गया, सही है L is equal to 3 तो क्या होता है, F L is equal to 2 तो D अब आपको बेटा पूछे, एनरजी किसकी जादा है तो N plus L तो सबका जादा N plus L तो सबका सेम है N plus L क्या हो, सेम है सबका तो एनरजी क्या सेम होगी, क्या, नहीं अगर यह हाइड्रोजन होता तो भी नहीं सेम होता, क्योंकि हाइड्रोजन में भी principal content number के उपर डिपन करता है चलिए, यह तो multi electron के लिए हमने माना है तो multi electron में बताइए जिसका N plus L सबसे जादा उसकी एनरजी सबसे यादा लेकिन यहाँ पर N plus L सेम है तो जिसका N कम, उसकी एनरजी कम तो सबसे कम किस की हो जाएगी 4F की, उसके बाद किस की होगी 5D की, उसके बाद 6P की और सबसे जादा एनरजी होगी बच्चों 7S की, यह है आपका उसी तरह किस N plus L5 में आ जाए तब क्या करेंगा, जिरो तो यе क्या होगा, 5 5S ये रख दीजे, 1 तो ये क्या हो जाएगा, 4 तो 4P हो गया बच्चों ये रखे, 2 तो ये क्या हो गया, 2 तो 2D हो गया आपका ये रखे, 3 तो यह क्या हो गया 1 तो क्या हो जाएगा 1 यह देखिए 1 और यह क्या हो गया F ठीक है तो बताएं बच्चों क्या 1 F एक्जिस्ट करता है नहीं क्या 2D एक्जिस्ट करता है नहीं तो फिर कितने आ गया सिर्फ दो ही आएंगे 5S और 4P ठीक है न 2D exist नहीं करता 1F exist नहीं करता D जो है 3 से exist करता है 3D होता है और F जो है 4 से exist करता है तो यह हो गया 5S और यह 4P तो सबसे ज़्यादा energy किसके होगी जिसका N ज़्यादा होगा तो देखें 4P की energy कम और 5S की energy ज़्यादा तो यह हो गया order इस तरीके से आप problem को टेकल कर लेज़ेगा ठीक है आई बासोज में अब देखें एक तरीके का problem और पूछा जाता है एक्जाम में देखें जैसे मा लेजे दे दिया 2S, 2P और 3D यह मा लेजे दे दिया और यह बना दिया nucleus तो पूछेगा आपसे कि इस nucleus का force जो है इस nucleus का force या इस nucleus का attraction कि cell और subcell पे ज़्यादा है तो देखें मैंने अभी बताया आपको कि S जो है सबसे करीब होता है देखें 2S और 2P देखें principal quantum number तो सेम है लेकिन subcell जो है यहाँ पे subcell डिसाइट करेगा तो S जो है ज़्यादा penetrating होता है penetrating मने closer to the nucleus होता है तो S पे ज़्यादा effect पड़ेगा यानि 2S पे यह जो है tightly bound होगा बच्चों कैसा bound होगा tightly T से tightly B से bound tightly bound होगा और 3D जो है nucleus से दूर है तो यह क्या होगा loosely bound होगा ठीक है ना उसी तरीके से मालीजे यह nucleus दे दिया और कहा 4S, 4P, 4D, 4F तो सबसे tightly bound कौन होगा तो यहाँ देखें सब 4, 4 same है तो आप orbital पे जाईए सबसल पे जाईए तो 4S सबसल जो है मेरे साथ बने रहने के लिए O2 Educational Services के साथ बने रहने के लिए आप सभी लों का बहुत बहुत धन्यवाद